माफिया अतीक अहमद के बहनोई डॉक्टर अखलाक की गिरफ्तारी के बाद कई ऐसे बड़े राज हैं जो खुलने शुरू हो गए हैं। उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम देने के बाद जो शूटर्स हैं, जो गुड्डू मुस्लिम है, वो Meerut में डॉक्टर अखलाक के इसी घर पर आकर रुका था और यहाँ से गुड्डू मुस्लिम को फंडिंग की गई थी और फंडिंग करने के बाद उसको यहाँ से दूसरे सुरक्षित स्थान पर भेज दिया गया था। जो एसटीएफ है, एसटीएफ ने डॉक्टर अखलाक की इसी घर से गिरफ्तारी की है और गिरफ्तारी करने के बाद उन्हें अपने साथ प्रयागराज ले गई और तमाम जो जानकारियां हैं वो भी उनके हाथ लगी हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में जो अतीक अहमद का नेटवर्क चलाने का जो काम कर रहा था वो डॉक्टर अखलाक कर रहे थे। पूरे पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक सिंडिकेट बनाकर काम कर रहे थे और अब जो डॉक्टर अखलाक का जो मोबाइल फ़ोन है वो कई और बड़े राज से जो पर्दा है वो उठाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए, उमेश पाल हत्याकांड को अंजाम दिया जाना और अंजाम देने के बाद उसके बाद जो शूटर्स जिस गाड़ी से भागे वो गाड़ी डॉक्टर अखलाक की ही थी जो कौशाम्बी के संदीपन घाट पर मिली। लेकिन वहां पर भी पुलिस की बड़ी लापरवाही रही कि पुलिस ने उस गाड़ी की गहनता से तफ्तीश नहीं की। अब जब एसटीएफ Meerut आती है, डॉक्टर अखलाक की गिरफ्तारी करती है, तब जाकर डॉक्टर अखलाक से पूछताछ में पता लगता है कि जो शूटर जिस गाड़ी से भागे थे वो गाड़ी कौशाम्बी के संदीपन घाट पर जो छोड़ी गई वो उन्हीं की गाड़ी है, उन्हीं के नाम है। और सबसे बड़ी बात यह है कि अब तमाम ऐसे जो सवाल थे, जो आरोप लग रहे थे, अब वो बिल्कुल सिद्ध साबित हो गए हैं कि आप खुद देखें कि गुड्डू मुस्लिम का इस घर पर आना, डॉक्टर अखलाक से गले मिलना, यहाँ पर रुकना, उसके साथ कई और लोग भी थे। अब क्या असद भी था, इसकी जो जांच है वो फिलहाल की जा रही है। लेकिन इतना ज़रूर है कि गुड्डू मुस्लिम का यहाँ पर आना, यहाँ से उनको फंडिंग की जा रही थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि पुलिस और एसटीएफ अब इस बात की भी जांच कर रही है कि क्या उमेश पाल हत्याकांड की जानकारी डॉक्टर अखलाक को थी, चूंकि डॉक्टर अखलाक की आ, आ, को जानकारी थी या नहीं, ये भी तमाम ऐसे पहलू हैं कि जिन पर जांच की जा रही है। क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि जब उमेश पाल की हत्या की गई तो उमेश पाल की हत्या के बाद आखिर डॉक्टर अखलाक की गाड़ी उन शूटर्स के पास कैसे पहुंची कि उस गाड़ी को उन्होंने कौशाम्बी में आ, संदीपन घाट पर छोड़ा, उसके बाद दूसरी गाड़ी से फरार होते हैं और उसके बाद जो तार हैं वो धीरे धीरे जुड़ते चले जाते हैं कि जो शूटर्स हैं वो यहाँ Meerut के भवानी नगर इलाके में, नौचंदी थाना इलाके में पड़ता है, कि वो यहाँ आकर रुकते हैं और यहाँ रुकने के बाद डॉक्टर अखलाक उनका जो इस्तकबाल है, उनकी जो खातिरदारी है वो पूरी तरीके से करते हैं और उनको फिर यहाँ से फंडिंग मुहैया कराकर आखिर पश्चिम उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में भेज दिया जाता है। अब जैसे जैसे जांच आगे बढ़ेगी, जैसे जैसे तफ्तीश होगी, कई और बड़े जो राज हैं वो जो दफन है अब उनसे भी पर्दा उठ जाएगा। लेकिन इतना ज़रूर है कि Meerut में सरकारी डॉक्टर रहते हुए जिस तरीके से डॉक्टर अखलाक अतीक अहमद का पश्चिम उत्तर प्रदेश में सिंडिकेट और नेटवर्क चलाने का काम कर रहे थे, अब कहीं ना कहीं उनकी जो मुश्किलें हैं और ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। हालांकि उनके परिजनों का ये आरोप है कि जो तमाम आरोप डॉक्टर अखलाक पर लगाए जा रहे हैं वो गलत है, लेकिन जब उनसे सवाल पूछे गए कि डॉक्टर अखलाक और जो गुड्डू मुस्लिम हैं वो गले मिलते दिख रहे हैं, तो उन पर इसका जवाब नहीं बना। वीडियो जर्नलिस्ट स्वतंत्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।